गंगरार क्षेत्र में एक अज्ञात युवक की लाश मिलने से लोगों में सनसनी फैल गई। उसके शरीर पर गंभीर चोट के निशान हैं। शनिवार को उपखंड क्षेत्र के राष्ट्रीय राजमार्ग सोनियाणा ब्रिज के पास बिंदोनिया रोड पर अज्ञात व्यक्ति का शव मिला था। मिली जानकारी के अनुसार सुबह नौ बजे उंडवा सरपंच पप्पू गुर्जर को गोविंदलाल गुर्जर ने मोबाइल द्वारा सूचना दी कि बिंदोलिया रोड पर एक अज्ञात व्यक्ति मृत अवस्था में पड़ा था। घटना की जानकारी मिलते ही सरपंच ने तत्काल मोबाइल द्वारा उच्च अधिकारियों को इस घटना की जानकारी दी। इस पर डीएसपी लाबूराम बिश्नोई व थानाधिकारी लक्ष्मीराम मीणा सहित पुलिस थाना गंगरार से पुलिस के जवान मौके पर पहुँचे। इसी दौरान घटनास्थल पर ग्रामीण लोगों का वजू एकत्रित हो गया। राष्ट्रीय राजमार्ग से आधा किलोमीटर की दूरी पर एक अज्ञात व्यक्ति का शव मिलने से, जिसने आसमानी टी शर्ट और काला कोट व जूते मोजे पहने हुए थे और सिर स्कार्फ से ढका हुआ था। सिर पर गंभीर मारपीट के निशान, हाथ पेट पर चाकू और लट के निशान देखने को मिले। युवक की उम्र करीब 35 से 30 वर्ष के बीच बताई जाती है। मौके पर एक पैर का जूता भी गिरा मिला है, जो कि पूरा घिसा हुआ है और पैरों की अंगुलियों में रगड़ के निशान है, जिससे ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि उसे कहीं और जगह से मोटरसाइकिल पर बिठाकर यहाँ लाया गया और एसएफएल टीम भीलवाड़ा मौके पर पहुँच गई। घटनास्थल से घटनाक्रम के साक्ष्य एकत्रित किए गए।
गंगरार थाना क्षेत्र में सोनियाना गाँव में नेशनल हाईवे के पास एक कच्चे रास्ते के किनारे आज सुबह ग्रामीणों ने एक अज्ञात व्यक्ति की डेड बॉडी देखी। डेड बॉडी करीबन 30-35 साल का व्यक्ति है और टी शर्ट और हाफ पैंट पहनी हुई है। चेहरे पे कुछ चोट के निशान है और पैरों में, पैर के नाखूनों में भी चोट के निशान है। बूट साइड में पड़ा है और इस तरह की लाश मिली है और उसकी आगे शिनाख्त के लिए कार्रवाई कर रहे हैं और आगे जो भी कानूनी कार्रवाई है उसको अमल में ला रहे हैं।
सर इसके चेहरे पे काफ़ी चोट के निशान है इससे क्या संदेशा जाता है?
संदेशा तो यही जाता है कि इसके साथ मारपीट की घटना हुई है और प्रथम दृष्टया देखो अभी जाँच शुरू करने पे किसी नतीजे पे पहुँचेंगे। मेडिकल एफएसएल की टीम बुलाई है, इसका पोस्टमार्टम करवाने के बाद सारी स्थिति साफ हो जाएगी, लेकिन है गंभीर घटना है।